महेंद्र के साथ टेम इंडिया वर्स 2015 में अवने समराज अवने सम्दा को गोई जुकी थी भारत को पंचान भी रनों की हार में भारत की हार मोई अस्ट्रेलिया है बीट इंडिया वे 95 रान इंडिया ज्रीम इस ओवर, महेंद्र सिंग दोनी गोड वेल, वेल, वें वेंद्र को आप प्लेड इस लास्ट वन दे इंटर्नाशनल महेंद्रिक दोनी मुदावाद मुदावाद इस पराजय के बाद अगले कई सालों तक टीम इंडिया कई बतलावों से गुजरती है सबसे पहले माही ने टीम इंडिया की कमान टीम इंडिया के उफ कफ्तान किंग विराट को सौप दे और नए कफ्तान की नए सोच के साथ इंडियन क्रिकेट नहीं नहीं उचायों को छू रहा था लेकिन कंगारों के हाथ हो सेमी फाइनल में उस पराजे के बाद 2017 चेंपिन्स ट्रॉफी के इस फाइनल में उद्दिबाग के सामने इंडियन टीम में विस्ट जैंपिन होने का किताब गो दिया ये पराजे संपूर्ण भारत के लिए सैनी अकल्पनी बहत तरदनाग थी परन्तु अब सब को इंतजार था वरस 2019-2019 के इस वर्ल्ड कप का विराट की कप्तानी में टीम इंडिया का डॉमिनस अफ संपूर्ण विस्ट देख रहा था वर्ल्ड कप के लिग मैचव में बैक टू वैक जी तरजित करती है टीम इंडिया कोईली की कप्तानी और रिट मैन के पराक्रम की बदोला अब विस्ट वी जैसे महस दो कदम दूर थी सेमी फाइनल में अब टीम इंडिया का मुकाबला होने वाला था कीवी उसे कीवी कुछ हैसे योद्धाओं का सुख जिनके पराक्रम की चर्चप बेहत कम होती है परन्तों वो हर वाय अपने पराक्रम की बदोला कई चर्चित योद्धाओं की खौप को खौप बना देते है नवसकार आप देख रहे हैं तो डोक्यूमेंटरी तो डोक्यूमेंटरी के इस वसल एपिसोड ता स्टूरी ओफ सिंगू 9 जुलाई 2019 मैंचेस्टर का ये मैदान तोनों टीमों के कफटान अम मैदान पर थे सिक्का कीवी कफटान बिलियम्जन के पक्छ मेरा और केन ने टौसित कर पहले वल्लेवाजी करने का फैसला किया दोनों ही टीम अपने एक-एक बतलाओ के साथ मैदान पर उतरती है कीवीयों की टीम में साओधी की जगए फार्गिवसन को मौका मिलता है वहीं टीम इंडिया में कुल्देव की जगए शेजर्वित जहल को मौका दिया जाता है न्यूजिलेंड की पारी की सुरुवात स्वैम मार्टिन गफडिल और हैंडरी निकोल्स कर रहे थे न्यूजिलेंड की इन दोनों बल्लेवाजों के सामने चुनाती थी इन दोनों के इदवाजों के सांदार के इदवाजी की बतौलत कफ़तान केन का पहले वल्लेवाजी करने का फैसला अव तक गलत सावित हो रहा था पहले पावर प्ले में न्यूजिलेंड के खाते में मेर्स 27 रनाते हैं इंडियन के दवाज कीवी वल्ले वाजों पर पूरी तरहावी थे। पावर प्ले के समापती तक केवीओं के दूसरे उपनर ने भी घुटने टेख दिये। अब 20 ओवर का खेल खत्म हो चुका था। कीवीओं की खाते में ते 70 रन पर दो विकेट थे। रोस और केन का संगर्स चारी था। नियूजिलेंड के ये दूनों वल्ले वाज एक एक पॉंडरी के लिए तरस रहे थे। 30 ओवर तक नियूजिलेंड मैज 113 रन बना पाती है। कप्तान विलियमसन ने 78 गेतों में अपना अर्थ सतक पूरा किया। कीवियों के ये दूनों वल्ले वाज 3.8 के रन रेट से बल्ले वाजी कर रहे थे। इस धीमी वल्ले वाजी के कारण नियूजिलेंड 35 ओवर में 133 रन बना पाती है। मैश के अंगले ओवर में चैल ने अपने चाल से कफ्तान केन को अपना सिकार बना लिया। कप्तान केन के बाद एक छोर से रॉस का संगर सजारी था परंत दूसरे छोर से बैक टू बैक फिकेट गिर रहे थे। 45 ओवर का खेल खत्म हो चुका था और कीवियों के खाते में मैश 202 रन थे। अब अगले 5 ओवर का खेल बांगी था लेकिन पारिस के कारण ये मैश यही रोप दिया जाता है। रिजर्व डे में न्यूजिलेंड के पारी वहीं से सुरू होती है जहां एक दिन पहले खत्म होई थी। परंतो एक अच्छी फिनिस की उम्मेद कर रहा न्यूजिलेंड अगले 3 ओवर में अपने 3 वड़े विकेट खो दे थी। पचास ओवर कब खेल खत्म हो चुका था। न्यूजिलेंड के खाते में 249 रन थी। ये रहा न्यूजिलेंड के बल्ले वाजू का स्कोर काट। न्यूजिलेंड की ओर से रॉस टेलर ने 133 गेदों में 74 रन बनाये। वहीं केन बिलियंसन ने 137 गेदों में 66 रनों की एक बेहधीमी पारी खेली। ये रहा इंडियन गेद वाजू का लेखा जो खा। 300 गेदों में 240 रनों की एक सांदार चुनाओती थी। टीम इंडिया के लिए ये लक्ष असंभव तो नहीं परंद ओवर कास्ट कंडिसन होने की गारण ये लक्ष आसान भी नहीं था। इस लक्ष का पीछा करने उतरे रोहित और राहुल के सामने चुनाओती थी ओल्ट और मैट हैंरी की। पारत के उम्मेदों में पानी फिर दिया। टीम इंडिया ने बैक टू बैक अपने टॉप के तीन वल्लेवाजों को खो दिया। नियूजिलेंड के इन दोनों के इतवाजों ने इंडियन वल्लेवाजी की चड़ें हिला दे। प्रोहित राहूल किंग विराट ये तीनों वल्लेवाज सुरुआती चार ओवर में सिमट चुके थे। पहले पारी में पचास ओवर तक डॉमिनस करने वाली टीम इंडिया दूसरे पारी के सुरुआत से ही बैक फूट पर नजार आ रही थे। कीवी के इदवाजों का ये पलटवार इंडियन वल्लेवाजों के समस्य परे था। यंग पंत और टीके ने टीम इंडिया को समालने का प्रयास किया लेकिन दसमें उभर में एक बार फियर कीवियों ने एक मीनी पलटवार किया और साधारन दिख रहे टीके को अपना सिकार बना लिया। अब पावर पले खत्म हो चुका था। टीम इंडिया के खाते में मैट 24 रन थी और इन 24 रन बनाने में टीम इंडिया ने अफने चार विकेट खो दिये थी। इंडियन क्रिकेट की ये तैनेस थी थी। इंडियन क्रिकेट प्रसंस कों से देखी नहीं जा रही थी। उनके चेहरे की ये मायू सी उनके चेहन के दद को साफ साफ बया कर रही थी इन विलखते चेहरों से साफ नजर आ रहा था कि एक बार फिर से इंडियन फैंस का दिल डूटने वाला है एक बार फिर से टीम इंडिया के लिए फाइनल के दर्वाजे बंद होने वाले हैं परंतु हार्दिक और पंद के संगर्स थे टीम इंडिया इस मैश में कुछ हद तक वाफसी कर चुकी थी इन दोनों के समझदारी की बतालत टीम इंडिया भी सोबर में 70 न बहुँच चुकी थी लेकिन रिसफ के अक्रामक रवाये के चलते और एक वारफे से टीम इंडिया की उमीदों में पानी फिर चुका था रिसफ के साथ अवाधी टीम इंडिया पवेलियन इंट से ये मैश देख रही थी कुछ ऐसे ही हालात में अवेंटरी होती है 2011 के विसविजेता और टीम इंडिया के संकट मोचन महावली महन सिंग दोनी की अब सबकी आँखे नंग थी लेकिन उन आखों की आखरी उम्मीद महावली महन सिंग दोनी से थी MSD ने बड़े समझदारी के साथ इंडियन पारी को आगे बढ़ाया MSD और हार्दिक के वेज एक सांदार साजेदारी होती है परंतु रंगती को दीपर करने के प्रयास में हार्दिक सिंटेनर की इस माया जाल में फस चुके थी 35 ओर का खेल खत्म हो चुका था टीम इंडिया की खाते में 119 रन और 6 विकेट थी ये मैच चीतने के लिए अभी भी 121 रनों की जरूरत थी रिकौइड रन रेट अवाट के पार पहुँच चुका था और टीम इंडिया के हाथ में मैच 4 विकेट थी कुछ ऐसे हालात में अब टीम इंडिया के लिए मैदान में थे सररविन चडेजा और महावली महन सिंग धोनी इन दोनों से टीम इंडिया के प्रसंसकों को बेहत उम्मीदे थी चड़ेजा ने सुरुवात से प्राहर करना प्रारंब कर दिया और महावली महेंसिंग धोनी एक छोर समाल कर रखे हुए थी अब चालिस ओवर का खेल खत्म हो चुका था टीम इंडिया के खाते में टेर सो रन थे अब ये महेंस जीतने के लिए टीम इंडिया को अगली साथ केदों में 90 रन बनाने थी मैश के वैली सामें ओवर में सर चड़ेजा की 50 होती चड़ेजा ने महेंस 40 केदों में 50 रन पूरे किये तीन बड़े छक्के और तीन बड़े चौकों के साथ जड़ेजा द्वारा खेली के ये तूफानी पारे एक वार फिर से केवियों को सोचने के लिए मजबूर कर चुकी थी मैश के 45 में और 46 में ओवर में मिलाकर टीम इंडिया के इन दोनों वल्ले वाजों ने 20 रन पटूर लिए अब अगली 18 गेदों का खेल बांकी था और टीम इंडिया को ये मैश चीतने के लिए मैश 37 रन बनाने थे वरंद ट्रेंड वोल्ड के सूवर में टीम इंडिया मैश 6 रन बना पाती है टीम इंडिया की सारी उम्मीदे और महावली महन सिंग धोनी से थी महेंडर ने शक्के के साथ इस ओवर की सुरुवात की और टीम इंडिया को ये मैश चीतने के लिए अगली 14 गेदों मेश 25 रनों की जरूरत थी लेकिन लक्की की अगली वाल पर महेंडर एक रन भी न बना सकी अब टीम इंडिया को अगले 10 के दूने 25 रनों की जरूरत थी ओवर की तिसरी वाल और महन सिंग धोनी का एक रन और इसी एक रन के साथ महन सिंग धोनी दूसरे रन का प्रयास करते हैं इस दूसरे रंड के प्रयास में Martin Gabriel का ये टारेक्ट थोप कुछ फलो का फांस लगा, कुछ उल्टि वर्ण के सालों के राना के सालों के सालों के सब्रूर और ये वर्ल्ड कब भारत से इतने ही दूरी पर खत्म हो जाता है, इतने ही दूर से अगले चार सालों का एक सब रिप एक तपस्या वन जाता है, एक सपना वन जाता है, सप्पोर भारतवासियों का कप्तान कोहली का ये मायूज चहरा, रोहित की ये नमाखे, बलगते महेंदर का ये चहरा, करोड़ो भारतवासियों के तूटे हुए सपने को पया कर रहा था ये वर्ल्ड कप हमारे लिए सिर्फ वर्ल्ड कप नहीं था, बलकि पिछले चह सालों को वो सप्र था, जो वंगले चार सालों की तपस्या में बदल चुका था इसहर के साथ संपोर भारत के जहन में दर्द था लेकिन एक बार फिर से ये कीवी अब हमारे सामने है और उम्मीद है कि टीम इंडिया इस वार कीवीों को पराजित कर अपने उस सपने को चरूर पूरा करेगी